नमस्कार। प्रस्तुत करने जा रही हूँ कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी हुई कहानी, देवी। बूढ़ों में जो एक तरह की बच्चों की सी बेशर्मी आ जाती है, वह इस वक्त भी तुलिया में न आई थी। यद्यपि उसके सिर के बाल चांदी हो गए थे और गाल लटक कर दाढ़ों के नीचे आ गए थे, वह खुद भी निश्चित रूप से अपनी उम्र न बता सकती थी। लेकिन लोगों का अनुमान था कि वह सौ की सीमा को पार कर चुकी है और अभी तक चलती तो अंचल से सिर ढांक कर आंखें नीचे किए हुए, मानो नवेली दुल्हन हो। थी तो चमारिन, पर क्या मजाल के किसी घर का पकवान देखकर उसका जी ललचाया। गांव में ऊंची जातों के बहुत से घर थे। तुलिया का सभी जगह आना जाना था। सारा गांव उसकी इज्जत करता था और गृहिणियां तो उसे श्रद्धा की आंखों से देखती थीं। उसे आग्रह के साथ अपने घर बुलाती, उसके सिर में तेल डालती, मांग में सिंदूर भरती। कोई अच्छी चीज पकाई होती जैसे हलवा या खीर या पकौड़ियां तो उसे खिलाना चाहती, लेकिन बुढ़िया को जीभ से सम्मान कहीं प्यारा था, कभी न खाती। उसके आगे पीछे कोई न था। उसके टोले के कुछ लोग तो गांव छोड़कर भाग गए थे, कुछ प्लेग और मलेरिया की भेंट हो गए थे और अब थोड़े से खंडर मानो उनकी याद में नंगे सिर खड़े छाती सी पीट रहे थे। केवल तुलिया की मड़ैया ही जिंदा बची थी और यद्यप तुलिया जीवन यात्रा की उस सीमा के निकट पहुंच चुकी थी जहां आदमी धर्म और समाज के सारे बंधनों से मुक्त हो जाता है और अब श्रेष्ठ प्राणियों को भी उससे उसकी जाति के कारण कोई भेद न था। सभी उसे अपने घर में आश्रय देने को तैयार थे, पर मान प्रिय बुढ़िया क्यों किसी का एहसान ले, क्यों अपने मालिक की इज्जत में बट्टा लगाए, जिसकी उसने सौ बरस पहले केवल एक बार सूरत देखी थी। हाँ, केवल एक बार। तुलिया की जब सगाई हुई थी तो वह केवल पांच साल की थी और उसका पति अठारह साल का बलिष्ठ युवक था। विवाह करके वह कमाने पूरब चला गया। सोचा अभी इस लड़की के जवान होने में दस बारह साल की देर है, इतने दिनों में क्यों ना कुछ धन कमा लूं और फिर निश्चिंत होकर खेती बाड़ी करूं। लेकिन तुलिया जवान भी हुई, बूढ़ी भी हो गई। वह लौटकर घर न आया। पचास साल तक उसके खत हर तीसरे महीने आते रहे। खत के साथ जवाब के लिए एक पता लिखा हुआ लिफाफा भी होता था और तीस रुपए का मनी आर्डर। खत में वह बराबर अपनी विवशता, पराधीनता और दुर्भाग्य का रोना रोता था। क्या करूं तुला, मन में तो बड़ी अभिलाषा है कि अपनी मढ़ैया को आबाद कर देता और तुम्हारे साथ सुख से रहता, पर सब कुछ नसीब के हाथ है, अपना कोई बस नहीं। जब भगवान लावेंगे तब आऊंगा। तुम धीरज रखना, मेरे जीते जी तुम्हें कोई कष्ट न होगा। तुम्हारी बाह पकड़ी है तो मरते दम तक निबाह करूंगा। जब आंखें बंद हो जाएंगी तब क्या होगा कौन जाने। प्राय सभी पत्रों में थोड़े से हेर फेर के साथ यही शब्द और यही भाव होते थे। हाँ, जवानी के पत्रों में विरह की जो ज्वाला होती थी उसकी जगह अब निराशा की राख ही रह गई थी। लेकिन तुलिया के लिए सभी पत्र एक से एक प्यारे थे, मानो उसके हृदय के अंग हों। उसने एक भी खत कभी न फाड़ा था। ऐसे शगुन के पत्र कहीं फाड़े जाते हैं? उन्हें एक छोटा सा पोथा जमा हो गया था।
उनके कागज़ का रंग उड़ गया था, स्याही भी उड़ गई थी, लेकिन तुलिया के लिए वे अभी उतने ही सजीव, उतने ही सतृष्ण, उतने ही व्याकुल थे। सब के सब उसकी पिटारी में लाल डोरे से बंधे हुए उसके दीर्घ जीवन से संचित सुहाग की भांति रखे हुए थे। इन पत्रों को पाकर तुलिया गदगद हो जाती, उसके पाँव ज़मीन पर न पड़ते। उन्हें बार बार पढ़वाती और बार बार रोती। उस दिन वह अवश्य केशों में तेल डालती, सिंदूर से मांग भरवाती, रंगीन साड़ी पहनती, अपनी पुरखिनों के चरण छूती और आशीर्वाद लेती। उसका सुहाग जाग उठता था। गाँव की बिरहनियों के लिए पत्र पत्र नहीं, जो पढ़कर फेंक दिया जाता है। अपने प्यारे परदेसी के प्राण हैं देह से मूल्यवान। उनमें देह की कठोरता नहीं, कलुषता नहीं, आत्मा की आकुलता और अनुराग है। तुलिया पति के पत्रों को ही शायद पति समझती थी। पति का कोई दूसरा रूप उसने कहाँ देखा था? रमणिया हँसी से पूछती, क्यों बुआ, तुम्हें फूफा की कुछ याद आती है? तुमने उनको देखा तो होगा। और तुलिया के झुर्रियों से भरे हुए मुखमंडल पर यौवन चमक उठता, आँखों में लाली आ जाती, पुलक कर कहती, याद क्यों नहीं आती बेटा? उनकी सूरत तो आज भी मेरी आँखों के सामने है। बड़ी बड़ी आँखें, लाल लाल ऊँचा माथा, चौड़ी छाती, गठी हुई देह। ऐसा तो अब यहाँ कोई पट्टा ही नहीं है। मोतियों कैसे दांत थे बेटा, लाल लाल कुर्ता पहने हुए थे। जब ब्याह हो गया तो मैंने उनसे कहा, मेरे लिए बहुत से गहने बनवाओगे ना? नहीं तो मैं तुम्हारे घर नहीं रहूँगी। लड़कपन था बेटा, शर्म लिहाज कुछ थोड़े ही था। मेरी बात सुनकर वह बड़े ज़ोर से ठट्टा मारकर हंसे और मुझे अपने कंधे पर बिठाकर बोले, मैं तुझे गहनों से लाद दूँगा तुलिया, कितने गहने पहनेगी? मैं परदेश कमाने जाता हूँ, वहाँ से रुपए भेजूँगा, तू बहुत से गहने बनवाना। जब वहाँ से आऊँगा तो अपने साथ संदूक भर के गहने लाऊँगा। मेरा डोला हुआ था बेटा, माँ बाप की ऐसी हैसियत कहाँ थी कि उन्हें बारात के साथ अपने घर बुलाते। उन्हीं के घर मेरी उन सगाई हुई और एक ही दिन में मुझे वह कुछ ऐसे भाई कि जब वह चलने लगे तो मैं उनके गले लिपट कर रोती थी और कहती थी कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं तुम्हारा खाना पकाऊँगी, तुम्हारी खाट बिछाऊँगी, तुम्हारी धोती छांटूँगी। वहाँ उन्हीं की उम्र के दो तीन लड़के और बैठे हुए थे। उन्हीं के सामने वह मुस्कराकर मेरे कान में बोले, और मेरे साथ सोएगी नहीं? बस मैं उनका गला छोड़कर अलग खड़ी हो गई और उनके ऊपर एक कंकड़ फेंक कर बोली, मुझे गाली दोगे तो कह देती हूँ हाँ। और यह जीवन कथा नित्य के सुमिरन और जाप से जीवन मंत्र बन गई थी। उस समय कोई उसका चेहरा देखता, खिला पड़ता था। घूंघट निकालकर, भाव बताकर, मुँह फेर कर हंसती हुई, मानो उसके जीवन में दुख जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। वह अपने जीवन की इस पुण्य स्मृति का वर्णन करती, अपने अंत स्थल के इस प्रकाश को दर्शाती जो सौ वर्षों से उसके जीवन पथ को कांटों और गढ़ों से बचाता आता था। कैसी अनंत अभिलाषा थी जिसे जीवन सत्यों ने जरा भी धूमिल न कर पाया था।
वह दिन भी थे जब तुलिया जबान थी, सुंदर थी और पतंगों को उसके रूप दीपक पर मंडराने का नशा सवार था। उसके अनुराग और उन्माद तथा समर्पण की कथाएँ जब वह कांपते हुए स्वरों और सजल नेत्रों से कहती तो शायद उन शहीदों की आत्माएँ स्वर्ग में आनंद से नाच उठती होंगी, क्योंकि जीते जी उन्हें जो कुछ न मिला, वही अब तुलिया उन पर दोनों हाथों से निछावर कर रही थी। उसकी उठती हुई जवानी थी, जिधर से निकल जाती युवक समाज कलेजे पर हाथ रखकर रह जाता। तब बंसी सिंह नाम का एक ठाकुर था, बड़ा छैला, बड़ा रसिया, गाँव का सबसे मनचला जमान, जिसकी तान रात के सन्नाटे में कोस भर से सुनाई पड़ती थी। दिन में सैकड़ों बार तुलिया के घर के चक्कर लगाता, तालाब के किनारे, खेत में, खलिहान में, कुएँ पर जहाँ वह जाती, परछाई की तरह उसके पीछे लगा रहता। कभी दूध लेकर उसके घर आता, कभी घी लेकर। कहता, तुलिया, मैं तुझसे कुछ नहीं चाहता, बस जो कुछ मैं तुझे भेंट किया करूँ वह ले लिया कर। तू मुझसे नहीं बोलना चाहती मत बोल, मेरा मुँह नहीं देखना चाहती मत देख, लेकिन मेरे चढ़ावों को ठुकरा मत, बस मैं इसी से संतुष्ट हो जाऊँगा। तुलिया ऐसी भोली न थी, जानती थी यह उंगली पकड़ने की बातें हैं, लेकिन न जाने कैसे वह एक दिन उसके धोखे में आ गई। नहीं, धोखे में नहीं आई, उसकी जवानी पर उसे दया आ गई। एक दिन वह पके हुए कलमी आमों की एक टोकरी लाया। तुलिया ने कभी कलमी आम न खाए थे। टोकरी उससे ले ली, फिर तो आए दिन आम की डलियाँ आने लगी। एक दिन जब तुलिया टोकरी लेकर घर में जाने लगी तो बंसी ने धीरे से उसका हाथ पकड़कर अपने सीने पर रख लिया और चट उसके पैरों पर गिर पड़ा। फिर बोला, तुलिया, अगर अब भी तुझे मुझ पर दया नहीं आती तो आज मुझे मार डाल, तेरे हाथों से मर जाऊँ, बस यही साध है। तुलिया ने टोकरी पटक दी, अपने पाँव छुड़ाकर एक पग पीछे हट गई और रोष भरी आँखों से ताकती हुई बोली, अच्छा ठाकुर, अब यहाँ से चले जाओ, नहीं तो या तो तुम रहोगे या मैं रहूँगी। तुम्हारे आमों में आग लगे और तुमको क्या कहूँ, मेरा आदमी काले कोसों मेरे नाम पर बैठा हुआ है, इसलिए कि मैं यहाँ उसके साथ कपट करूँ। वह मर्द है, चार पैसे कमाता है, क्या वह दूसरी न रख सकता था? क्या औरतों की संसार में कमी है? लेकिन वह मेरे नाम पर चाहे ना हो, पढ़ोगे उसकी चिट्ठियाँ जो मेरे नाम भेजता है। आप चाहे जिस दशा में हो, मैं कौन यहाँ बैठी देखती हूँ, लेकिन मेरे पास बराबर रुपए भेजता है, इसलिए कि मैं यहाँ दूसरों से बिहार करूँ। जब तक मुझको अपनी और अपनों को मेरा समझता रहेगा, तुलिया उसकी रहेगी, मन से भी कर्म से भी। जब उससे मेरा ब्याह हुआ तब मैं पांच साल की अल्लट छोकरी थी। उसने मेरे साथ कौन सा सुख उठाया? वहाँ पकड़ने की लाज ही तो निभा रहा है। जब वह मर्द होकर प्रीत निभाता है तो मैं औरत होकर उसके साथ दगा क्यों करूँ? यह कहकर वह भीतर गई और पत्थरों की पिटारी लाकर ठाकुर के सामने पटक दी। मगर ठाकुर की आँखों का तार बंधा हुआ था, होठ बिचके जा रहे थे, ऐसा जान पड़ता था कि भूमि में धंसा जा रहा है।
एक क्षण के बाद उसने हाथ जोड़कर कहा, मुझसे बड़ा अपराध हो गया तुलिया। मैंने तुझे पहचाना न था। अब इसकी यही सजा है कि इसी क्षण मुझे मार डाल। ऐसे पापी का उद्धार का यही एक मार्ग है। तुलिया को उस पर दया नहीं आई। वह समझती थी कि यह अभी तक शरारत किए जाता है। झल्लाकर बोली, मरने को जी चाहता है तो मर जाओ। क्या संसार में कुएँ तालाब नहीं? या तुम्हारे पास तलवार कटार नहीं है? मैं किसी को क्यों मारूं? ठाकुर ने हताश आँखों से देखा तो यही तेरा हुक्म है। मेरा हुक्म क्यों होने लगा? मरने वाले किसी से हुक्म नहीं मांगते। ठाकुर चला गया और दूसरे दिन उसकी लाश नदी में तैरती हुई मिली। लोगों ने समझा तड़के नहाने आया होगा, पाँव फिसल गया होगा। महीनों तक गाँव में इसकी चर्चा रही, पर तुलिया ने जबान तक न खोली। उधर का आना जाना बंद कर दिया। बंसी सिंह के मरते ही छोटे भाई ने जायदाद पर कब्जा कर लिया और उसकी स्त्री और बालक को सताने लगा। देवरानी ताने देती, देवर ऐब लगाता। आखिर अनाथ विधवा एक दिन ज़िंदगी से तंग आकर घर से निकल पड़ी। गाँव में सोता पड़ गया था। तुलिया भोजन करके हाथ में लालटेन लिए गाय को खिलाने निकली थी। प्रकाश में उसने ठकुराइन को दबे पाँव जाते देखा। सिसकती और अंचल से आँसू पहुँचती जाती थी। तीन साल का बालक गोद में था। तुलिया ने पूछा, इतनी रात गए कहाँ जाती हो ठकुराइन? सुनो बात क्या है, तुम रो क्यों रही हो? ठकुराइन घर से तो जा रही थी, पर उसे खुद न मालूम था कि कहाँ। तुलिया की ओर एक बार भीगे नेत्रों से देखकर बिना कुछ जवाब दिए आगे बढ़ी। जवाब कैसे देती? गले में तो आँसू भरे हुए थे और इस समय न जाने क्यों उमड़ आए थे। तुलिया सामने आकर बोली, जब तक तुम बता न दोगी मैं एक पग भी आगे न जाने दूँगी। ठकुराइन खड़ी हो गई और आँसू भरी आँखों से क्रोध में भरकर बोली, तू क्या करेगी पूछकर? तुझसे मतलब? मुझसे कोई मतलब ही नहीं। क्या मैं तुम्हारे गाँव में नहीं रहती? गाँव वाले एक दूसरे के दुख दर्द में साथ न देंगे तो कौन देगा? इस जमाने में कौन किसका साथ देता है तुलिया, जब अपने घर वालों ने ही साथ नहीं दिया और तेरे भैया के मरते ही मेरे खून के प्यासे हो गए तो फिर मैं और किससे आशा रखूँ? तो जिसे मेरे घर का हाल कुछ छिपा है, वह मेरे लिए अब जगह नहीं। जिस देवर देवरानी के लिए मैं प्राण देती थी, वही अब मेरे दुश्मन है। चाहते हैं कि यह एक रोटी खाए और अनाथों की तरह पड़ी रहे। मैं रखेली नहीं हूँ, उड़री हूँ, ब्याहता हूँ, दस गाँव के बीच में ब्याह के आई हूँ। अपनी रत्ती भी जायदाद न छोड़ूँगी और अपना आधा लेकर रहूँगी। तेरे भैया? ये दो शब्द तुलिया को इतने प्यारे लगे कि उसने ठकुराइन को गले लगा लिया और उसका हाथ पकड़कर बोली तो बहन मेरे घर में चलकर रहो और कोई साथ दे या ना दे, तुलिया मरते दम तक तुम्हारा साथ देगी। मेरा घर तुम्हारे लायक नहीं है, लेकिन घर में और कुछ नहीं, शांति तो है। और मैं कितनी ही नीच हूँ, तुम्हारी बहन तो हूँ। ठकुराइन ने तुलिया के चेहरे पर अपनी विस्मय भरी आँखें जमा दी। ऐसा ना हो मेरे पीछे मेरा देवर तुम्हारा दुश्मन हो जाए। मैं दुश्मनों से नहीं डरती, नहीं इस टोह में अकेली रहती हूँ।
लेकिन मैं तो नहीं चाहती कि मेरे कारण तुझ पर आफत आए। तो उनसे कहने ही कौन जाता है और किसे मालूम होगा कि अंदर तुम हो। ठकुराइन को ढांढस बंधा सकुचाती हुई तुलिया के साथ अंदर आई। उसका हृदय भारी था, जो एक विशाल पक्के की स्वामिनी थी, आज इस झोंपड़ी में पड़ी हुई थी। घर में एक ही खाट थी। ठकुराइन बच्चे के साथ उस पर सोती। तुलिया ज़मीन पर पड़ी रहती, एक ही कंबल था। ठकुराइन उसको ओढ़ती, तुलिया टाट का टुकड़ा ओढ़कर रात काटती। मेहमान का क्या सत्कार करे, कैसे रखे, यही सोचा करती। ठकुराइन के जूठे बर्तन मांजना, कपड़े छांटना, उसके बच्चे को खिलाना, ये सारे काम वह इतने उमंग से करती, मानो देवी की उपासना कर रही हो। ठकुराइन इस विपत्ति में भी ठकुराइन थी, गर्भिणी, विलास प्रिय कल्पनाहीन। इस तरह रहती थी मानो उसी का घर है, और तुलिया पर इस तरह रोब जमाती थी मानो वह उसकी लौंडी है। लेकिन तुलिया अपने अभागे प्रेमी के साथ प्रीति की रीति का निभा कर रही थी। उसका मन कभी न मैला होता, माथे पर कभी बल न पड़ता। एक दिन ठकुराइन ने कहा, तुला, तुम बच्चे को देखती रहना, मैं दो चार दिन के लिए जरा बाहर जाऊँगी। इस तरह तो यहाँ ज़िंदगी भर तुम्हारी रोटियाँ तोड़ती रहूँगी, पर दिल की आग कैसे ठंडी होगी? इस बेहया को इसकी जाल कहाँ के, उसकी भावज कहाँ चली गई? वह तो दिल में खुश होगा कि अच्छा हुआ उसके मार्ग का कांटा हट गया। जो ही पता चलेगा कि मैं अपने मैके नहीं गई, कहीं और पड़ी हूँ, वह तुरंत मुझे बदनाम कर देगा और तब सारा समाज उसी का साथ देगा। मुझे अपनी फ़िक्र करनी चाहिए। तुलिया ने पूछा, कहाँ जाना चाहती हो बहन? कोई हर्ज ना हो तो मैं भी साथ चलूँ। अकेली कहाँ जाओगी? उस सांप को कुचलने के लिए कोई लाठी खोजूँगी। तुलिया इसका आशय न समझ सकी, उसके मुख की ओर ताकने लगी। ठकुराइन ने निर्लजता के साथ कहा, तू इतनी मोटी सी बात भी नहीं समझी साफ़ साफ़ ही सुनना चाहती है। अनाथ स्त्री के पास अपनी रक्षा का अपने रूप के सिवा दूसरा कौन सा अस्त्र है? अब उसी अस्त्र से काम लूँगी। जानती है इस रूप के क्या दाम होंगे? इस भेड़िए का सिर। इस परगने का हाकिम जो कोई भी हो, उसी पर मेरा जादू चलेगा। और ऐसा कौन सा मर्द है जो किसी युवती के जादू से बच सके? चाहे वह ऋषि ही क्यों न हो। धर्म जाता है जाए, मुझे इसकी परवाह नहीं। मैं यह नहीं देख सकती कि मैं बन बन की पत्तियाँ तोड़ूं और वह शोहदा मूछों पर ताव देकर राज करे। तुलिया को मालूम हुआ कि इस अभिमानिनी के हृदय पर कितनी गहरी चोट है। इस व्यथा को शांत करने के लिए वह जान पर ही नहीं खेल रही है, धर्म पर भी खेल रही है, जिसे वह प्राणों से भी प्रिय समझती है। बंसी सिंह की वह प्रार्थी मूर्ति उसकी आँखों के सामने आ खड़ी हुई। वह बलिष्ठ था, अपनी फौलादी शक्ति से वह बड़ी आसानी के साथ तुलिया पर बल प्रयोग कर सकता था और उस रात के सन्नाटे में उस अनाथा की रक्षा करने वाला ही कौन बैठा हुआ था। पर उसकी सतीत्व भरी भर्त्सना ने बंसी सिंह को किस तरह मोहित कर लिया, जैसे कोई काला भयंकर नाग महुअर का सुरीला राग सुनकर मस्त हो गया हो। उसी सच्चे सूरमा की कुली मर्यादा आज संकट में है। क्या तुलिया उस मर्यादा को लुटने देगी और कुछ न करेगी? नहीं नहीं, अगर बंसी सिंह ने उसके सत को अपने प्राणों से प्रिय समझा तो वह भी अपनी आबरू को अपने धर्म से बचाएगी।
उसने ठकुराइन को तसल्ली देते हुए कहा, अभी तुम कहीं मत जाओ बहन, पहले मुझे अपनी शक्ति आजमा लेने दो। मेरी आबरू चली भी गई तो कौन हंसेगा? तुम्हारी आबरू के पीछे तो एक कुल की आबरू है। ठकुराइन ने मुस्कराकर उसको देखा, बोली, तू यह कला क्या जाने तुलिया? कौन सी कला? यही मर्दों को उल्लू बनाने की। मैं नारी हूँ, लेकिन पुरुषों का चरित्र तो नहीं जानती। यह तो हम तुम दोनों माँ के पेट से सीख कर आई हैं। कुछ बता तो क्या करेगी? वही जो तुम करने जा रही हो। तुम परगने के हाकिम पर अपना जादू डालना चाहती हो, मैं तुम्हारे देवर पर जाल फेंकूँगी। बड़ी घाघ है तुलिया, यही तो देखना है। तुलिया ने बाकी रात कार्यक्रम और उसका विधान सोचने में काटी। कुशल सेनापति की भांति उसने धाबे और मारकाट की एक योजना सी मन में बना ली। उसे अपनी विजय का विश्वास था। शत्रु निशंक था। इस धाबे की उसे जरा भी खबर न थी। बंसी सिंह का छोटा भाई गिरधर कंधे पर छह फीट का मोटा लट रखे हुए अकड़ता चला आता था कि तुलिया ने पुकारा, ठाकुर, तनिक यह घास का गट्ठर उठा के मेरे सिर पर रख दो, मुझसे नहीं उठता। दोपहर हो गया था, मजदूर खेतों से लौटकर आ चुके थे। बगुले उठने लगे थे। तुलिया एक पेड़ के नीचे घास का गट्ठा लिए खड़ी थी। उसके माथे से पसीने की धार बह रही थी। ठाकुर ने चौंक कर तुलिया की ओर देखा। उसी वक्त तुलिया का आंचल खिसक गया और नीचे की लाल चोली झलक पड़ी। उसने झट अंचल संभाल लिया, पर उतावली ने जूड़े में गुथी हुई फूलों की बेनी बिजली की तरह आँखों में कौंध गई। गिरधर का मन चंचल हो उठा। आँखों में हल्का सा नशा पैदा हुआ और चेहरे पर हल्की सी सुर्खी और हल्की सी मुस्कुराहट। नस नस में संगीत सा गूंज उठा। उसने तुलिया को हज़ारों बार देखा था, प्यासी आँखों, ललचाई आँखों से, मगर तुलिया अपने रूप और सत के घमंड में उसकी तरफ़ कभी आँखें तक न उठाती थी। उसकी मुद्रा और ढंग में कुछ ऐसी रुखाई, कुछ ऐसी निठुरता आती थी कि ठाकुर के सारे हौसले पस्त हो जाते थे, सारा शौक ठंडा पड़ जाता था। आकाश में उड़ने वाले पंछी पर उसके जाल और दाने का क्या असर हो सकता था? मगर आज वह पंछी सामने वाली डाली पर आ बैठा था और ऐसा जान पड़ता था कि भूखा है। फिर वह क्यों न दाना और जाल लेकर दौड़े? उसने मस्त होकर कहा, मैं पहुंचाए देता हूँ तुलिया, तू क्यों सिर पर उठाएगी? और कोई देख ले तो यही कहे कि ठाकुर को क्या हो गया है। मुझे कुत्तों के भौंकने की परवाह नहीं है, लेकिन मुझे तो है। ठाकुर ने नहीं माना, गट्ठा सिर पर उठा लिया और इस तरह आकाश में पाँव रखता चला मानो तीनों लोगों का खजाना लूटे लिए जाता है। एक महीना गुजर गया, तुलिया ने ठाकुर पर मोहिनी डाल दी थी और अब उसे मछली की तरह खेल रही थी। कभी बंसी ढीली कर देती, कभी कड़ी। ठाकुर शिकार करने चला था, खुद जाल में फंस गया। अपना ईमान और धर्म प्रतिष्ठा सब कुछ होम करके वह देवी का वरदान न पा सकता था। तुलिया आज भी उससे उतनी ही दूर थी जितनी पहले। एक दिन वह तुलिया से बोला, इस तरह कब तक जलाएगी तुलिया? चल कहीं भाग चलें। तुलिया ने फंदे को और कसा।
हाँ और क्या, जब तुम मुंह फेर लो तो कहीं की ना रहूं, दीन से भी जाऊं दुनिया से भी। ठाकुर ने शिकायत के स्वर में कहा, अब भी तुझे मुझ पर विश्वास नहीं आता? भौरे फूल का रस लेकर उड़ जाते हैं और पतंगे जलकर खाक नहीं हो जाते। पति आऊं कैसे? तुझे मेरे पे भरोसा नहीं है? तुम समझते होगे कि तुलिया को एक रंगीन साड़ी और दो एक छोटे मोटे गहने देकर फंसा लूंगा। मैं ऐसी भोली नहीं हूं। तुलिया ने ठाकुर के दिल की बात भांप ली थी। ठाकुर हैरत में आकर उसका मुंह ताकने लगा। तुलिया ने फिर कहा, आदमी अपना घर छोड़ता है तो पहले कहीं बैठने का ठिकाना कर लेता है। ठाकुर प्रसन्न होकर बोला, तो तू चलकर मेरे घर में मालकिन बनकर रहे, मैं तुझसे कितनी बार कह चुका हूँ। तुलिया आंखें मटकाकर बोली, आज मालकिन बनकर रहूं, कल लौंडी बनकर भी न रहने पाऊं। क्यों? तो जिस तरह तेरा मन करे वह कर, मैं तेरा गुलाम हूँ। वचन देते हो? हाँ देता हूँ, एक बार नहीं सौ बार हजार बार। फिर तो ना जाओगे? वचन देकर फिर जाना नामर्दों का काम है। तो अपनी आधी जमीन जायदाद मेरे नाम लिख दो। ठाकुर अपने घर की एक कोठरी, दस पांच बीघे खेत, गहने कपड़े तो उसके चरणों पर चढ़ा देने को तैयार था, लेकिन आधी जायदाद उसके नाम लिख देने का साहस उसमें न था। कल को तुलिया उससे किसी बात पर नाराज हो जाए तो उसे आधी जायदाद से हाथ धोना पड़े। ऐसी औरत का क्या एतबार। उसे गुमान तक न था कि तुलिया उसके प्रेम की इतनी कड़ी परीक्षा लेगी। उसे तुलिया पर क्रोध आया। यह चमार की बिटिया जरा सुंदर क्या हो गई है कि समझती है मैं अप्सरा हूँ। उसी मोहब्बत केवल उसके रूप का मोह थी। वह मोहब्बत जो अपने को मिटा देती है और मिट जाना ही अपने जीवन की सफलता समझती है, उसमें न थी। उसने माथे पर बल लाकर कहा, मैं न जानता था तुझे मेरी जमीन जायदाद से प्रेम है तुलिया, मुझसे नहीं। तुलिया ने छूटते ही जवाब दिया, तो क्या मैं न जानती थी कि तुम्हें मेरे रूप और जवानी से ही प्रेम है, मुझसे नहीं? तू प्रेम को बाजार का सौदा समझती है? हाँ समझती हूँ। तुम्हारे लिए प्रेम चार दिन की चांदनी होगी, मेरे लिए तो अंधेरा पाक हो जाएगा। मैं जब अपना सब कुछ तुम्हें दे रही हूँ तो उसके बदले में सब कुछ लेना भी चाहती हूँ। तुम्हें अगर मुझसे प्रेम होता तो तुम आधी क्या पूरी जायदाद मेरे नाम लिख देते। मैं जायदाद क्या सिर पर उठाकर ले जाऊंगी, लेकिन तुम्हारी नीयत मालूम हो गई। अच्छा ही हुआ, भगवान न करे कि ऐसा कोई समय आए, लेकिन दिन किसी के बराबर नहीं आते। अगर ऐसा कोई समय आया कि तुमको मेरे साथ हाथ पसारना पड़ा तो तुलिया दिखा देगी कि औरत का दिल कितना उदार हो सकता है। तुलिया झल्लाई हुई वहां से चली गई, पर निराश न थी न बेदिल। जो कुछ हुआ वह उसके सोचे हुए विधान का ही एक अंग था। इसके आगे क्या होने वाला है इसके बारे में भी उसे कोई संदेह न था।
ठाकुर ने जायदाद तो बचा ली थी, पर बड़े महके दामों। उसके दिल का इत्मीनान गायब हो गया था। ज़िंदगी में जैसे कुछ रह ही न गया हो। जायदाद आँखों के सामने थी, तुलिया दिल के अंदर। तुलिया जब रोज सामने आकर अपनी तिरछी चितवनों से उसके हृदय में बाण चलाती थी, तब वह ठोस सत्य थी। अब जो तुलिया उसके हृदय में बैठी हुई थी, वह स्वप्न थी, जो सत्य से कहीं ज़्यादा मादक है, विदारक है। कभी कभी तुलिया स्वप्न की एक झलक सी नज़र आ जाती और स्वप्न ही की भांति विलीन भी हो जाती। गिरधर उससे अपने दिल का दर्द कहने का अवसर ढूंढता रहता, लेकिन तुलिया उसके साहे से भी परहेज करती। गिरधर को अब अनुभव हो रहा था कि उसके जीवन को सुखी बनाने के लिए जितनी जायदाद की ज़रूरत है, उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी तुलिया है। उसे अब अपनी कृपणता पर क्रोध आता। जायदाद क्या तुलिया के नाम रही क्या उसके नाम? इस जरा सी बात में क्या रखा है? तुलिया तो इसलिए अपने नाम लिखा रही थी कि कहीं मैं उसके साथ बेवफाई न कर जाऊँ तो वह अनाथ न हो जाए। जब मैं उसका बिना कौड़ी का गुलाम हूँ तो बेवफाई कैसी? मैं उसके साथ बेवफाई करूँगा, जिसकी एक निगाह के लिए, एक शब्द के लिए तरसता रहता हूँ। कहीं उससे एक बार एकांत में भेंट हो जाती तो उससे कह देता, तूला, मेरे पास जो कुछ है वह सब कुछ तुम्हारा ही तो है। कहो बख्शीशनामा लिख दूँ, कहो बैनामा लिख दूँ, मुझसे जो अपराध हुआ उसके लिए नादिम हूँ। जायदाद से मनुष्य को जो एक संस्कारगत प्रेम है, उसी ने मेरे मुँह से वह शब्द निकलवाए। यही रिवाजी लोभ मेरे और तुम्हारे बीच में आकर खड़ा हो गया। पर अब मैंने जाना कि दुनिया में वही चीज़ सबसे कीमती है, जिससे जीवन में आनंद और अनुराग पैदा हो। अगर दरिद्रता और वैराग्य में आनंद मिले तो वही सबसे प्रिय वस्तु है, जिस पर आदमी ज़मीन और मिल्कियत सब कुछ होम कर देगा। आज भी लाखों माई के लाल हैं जो संसार के सुखों पर लात मारकर जंगलों और पहाड़ों की सैर करने में मस्त हैं, और उस वक्त मैं इतनी मोटी सी बात न समझा। हाय रे दुर्भाग्य। एक दिन ठाकुर के पास तुलिया ने पैगाम भेजा, मैं बीमार हूँ, आकर देख जाओ, कौन जाने बचूं कि न बचूं। इधर कई दिन से ठाकुर ने तुलिया को न देखा था। कई बार उसके द्वार के चक्कर भी लगाए पर वह न दिख पड़ी। अब जो यह संदेशा मिला तो वह जैसे पहाड़ से नीचे गिर पड़ा। रात के दस बजे होंगे, पूरी रात भी न सुनी और दौड़ा। छाती धड़क रही थी और सिर उड़ा जाता था। तुलिया बीमार है, क्या होगा भगवान, तुम मुझे क्यों नहीं बीमार कर देते? मैं तो उसके बदले मरने को भी तैयार हूँ। दोनों ओर के काले काले वृक्ष मौतों के दूतों की तरह दौड़े चले आते थे। रह रहकर उसके प्राणों से एक ध्वनि निकलती थी, हसरत और दर्द में डूबी हुई। तुलिया बीमार है, उसकी तुलिया ने उसे बुलाया है। उस कृतघ्नि अधम नीच हत्यारे को बुलाया है कि आकर मुझे देख जाओ, कौन जाने बचूं कि ना बचूं। तू अगर ना बचेगी तुलिया तो मैं भी न बचूँगा, हाय ना बचूँगा।
दीवार से सिर फोड़कर मर जाऊँगा। फिर मेरी और तेरी चिता एक साथ बनेगी, दोनों के जनाजे एक साथ निकलेंगे। उसने कदम और तेज किए। आज वह अपना सब कुछ तुलिया के कदमों पर रख देगा। तुलिया उसे बेवफा समझती है, आज वह दिखाएगा वफा किसे कहते हैं। जीवन में अगर उसने वफा न की तो मरने के बाद करेगा। इस चार दिन की ज़िंदगी में जो कुछ कर सका वह अनंत युगों तक करता रहेगा। उसका प्रेम कहानी बनकर घर घर फैल जाएगा। मन में शंका हुई, तुम अपने प्राणों का मोह छोड़ सकोगे? उसने ज़ोर से छाती पीटी और चिल्ला उठा, प्राणों का मोह किसके लिए? और प्राण भी तो वही है जो बीमार है। देखो मौत कैसे प्राण ले जाती है और देह को कैसे छोड़ देती है। उसने धड़कते हुए दिल और थरथराते हुए पांव से तुलिया के घर में कदम रखा। तुलिया अपनी खाट पर एक चादर ओढ़े सिमटी पड़ी थी और लालटेन के अंधे प्रकाश में उसका पीला मुख मानो मौत की गोद में विश्राम कर रहा था। उसने उसके चरणों पर सिर रख दिया और आंसुओं में डूबी हुई आवाज़ से बोला, तुला, यह अभागा तुम्हारे चरणों पर पड़ा हुआ है, क्या आँखें न खोलेगी? तुलिया ने आँखें खोल दी और उसकी ओर करुण दृष्टि डालकर कराहती हुई बोली, तुम हो गिरधर सिंह, तुम आ गए, अब मैं आराम से मरूँगी। तुम्हें एक बार देखने के लिए जी बहुत बेचैन था। मेरा कहा सुना माफ़ कर देना और मेरे लिए रोना मत। इस मिट्टी की देह में क्या रखा है गिरधर? वह तो मिट्टी में मिल जाएगी, लेकिन मैं कभी तुम्हारा साथ न छोड़ूँगी। परछाई की तरह नित्य तुम्हारे साथ रहूँगी। तुम मुझे देख न सकोगे, मेरी बात न सुन सकोगे, लेकिन तुलिया आठों पहर सोते जागते तुम्हारे साथ रहेगी। मेरे लिए अपने को बदनाम मत करना गिरधर। कभी किसी के सामने मेरा नाम जबान पे मत लाना। हाँ, एक बार मेरी चिता पर पानी के छींटे मार देना, इससे मेरे हृदय की ज्वाला शांत हो जाएगी। गिरधर फूट फूट कर रो रहा था। हाथ में कटार होती तो इस वक्त जिगर में मार लेता और उसके सामने तड़प कर मर जाता। जरा दम लेकर तुलिया ने फिर कहा, मैं बचूँगी नहीं गिरधर, तुमसे एक विनती करती हूँ, मानोगे? गिरधर ने छाती ठोक कर कहा, मेरी लाश भी तेरे साथ ही निकलेगी तुलिया, अब जीकर क्या करूँगा और जीऊं भी तो कैसे? तू मेरा प्राण है तुलिया। उसे ऐसा मालूम हुआ तुलिया मुस्कराई, नहीं नहीं, ऐसी नादानी मत करना, तुम्हारे बाल बच्चे हैं, उनका पालन करना। अगर तुम्हें मुझसे सच्चा प्रेम है तो ऐसा कोई काम मत करना जिससे किसी को इस प्रेम की गंध भी मिले। अपनी तुलिया को मरने के पीछे बदनाम मत करना। गिरधर ने रोकर कहा, जैसी तेरी इच्छा। मेरी तुमसे एक विनती है, अब तो जीऊँगी ही इसीलिए कि तेरा हुक्म पूरा करूँ, यही मेरे जीवन का ध्येय है। मेरी यही विनती है कि अपनी भाभी को उसी मान मर्यादा के साथ रखना जैसे वह बंसी सिंह के सामने रहती थी। उसका आधा हिस्सा उसको दे देना। लेकिन भाभी तो तीन महीने से अपने मैके में है और कह गई है कि अब कभी ना आएगी। यह तुमने बुरा किया गिरधर, बहुत बुरा किया। अब मेरी समझ में आया क्यों मुझे बुरे बुरे सपने आ रहे थे। अगर चाहते हो कि मैं अच्छी हो जाऊँ तो जितनी जल्दी हो सके लिखा पढ़ी करके कागज़ पत्थर मेरे पास रख दो। तुम्हारी यह बददियानती ही मेरी जान का ग्राहक होगी।
अब मुझे मालूम हुआ कि बंसी सिंह क्यों मुझे बार बार सपना देते थे। मुझे और कोई रोग नहीं है, बंसी सिंह ही मुझे सता रहे हैं। बस अभी जाओ, देर की तो मुझे जीता न पाओगे। तुम्हारी बेइंसाफी का दंड बंसी सिंह मुझे दे रहे हैं। गिरधर ने दबी जवान से कहा, लेकिन रात को कैसे लिखा पड़ी होगी तुली? स्टाम्प कहाँ मिलेगा? लिखेगा कौन? गवाह कहाँ है? कल साँझ तक भी तुमने लिखा पढ़ी कर ली तो मेरी जान बच जाएगी गिरधर। मुझे बंसी सिंह लगे हुए हैं, वही मुझे सता रहे हैं। इसीलिए कि वह जानते हैं कि तुम्हें मुझसे प्रेम है। मैं तुम्हारे ही प्रेम के कारण मारी जा रही हूँ। अगर तुमने देर की तो तुलिया को जीता न पाओगे। मैं अभी जाता हूँ तुलिया, तेरा हुक्म सिर और आँखों पर। अगर तूने पहले ही यह बात मुझसे कह दी होती तो क्यों यह हालत होती? लेकिन कहीं ऐसा न हो मैं तुझे देख न सकूँ और मन की लालसा मन में ही रह जाए। नहीं नहीं, मैं कल साँझ तक नहीं मरूँगी, विश्वास रखो। गिरधर उसी क्षण वहाँ से निकला और रातों रात पच्चीस कोस की मंजिल काट दी। दिन निकलते निकलते सदर पहुँचा, वकीलों से सलाह मशविरा किया, स्टाम्प लिया, भावज के नाम आधी जायदाद लिखी, रजिस्ट्री कराई और चिराग जलते जलते हैरान परेशान, थका मांदा, बेदाना पानी, आशा और दुराशा से कांपता हुआ तुलिया के सामने आकर खड़ा हो गया। रात के दस बज गए थे। उस वक्त न रेलें थी न लारियाँ, बेचारे को पचास कोस की कठिन यात्रा करनी पड़ी। ऐसा थक गया था कि एक एक पग पहाड़ मालूम होता था, पर भय था कि कहीं देर न हुई तो अनर्थ हो जाएगा। तुलिया ने प्रसन्न मन से पूछा, तुम आ गए गिरधर, काम कर आए? गिरधर ने कागज उसके सामने रख दिया और बोला, हाँ तुला, कर आया, मगर अब भी तुम अच्छी न हुई तो तुम्हारे साथ मेरी जान भी जाएगी। दुनिया चाहे हंसे चाहे रोए, मुझे परवाह नहीं। कसम ले लो जो एक घूंट पानी भी पिया हो। तुलिया उठ बैठी और कागज को अपने सिरहाने रखकर बोली, अब मैं बहुत अच्छी हूँ, सवेरे तक बिल्कुल अच्छी हो जाऊँगी। तुमने मेरे साथ जो नेकी की है वो मरते दम तक न भूलूँगी। लेकिन अभी अभी मुझे जरा नींद आ गई थी। मैंने सपना देखा कि बंसी सिंह मेरे सिरहाने खड़े हैं और मुझसे कह रहे हैं, तुलिया तू ब्याहता है, तेरा आदमी हजार कोस पर बैठा तेरे नाम की माला जप रहा है। चाहता तो दूसरी शादी कर लेता, लेकिन तेरे नाम पर बैठा हुआ और जन्म भर बैठा रहेगा। अगर तूने उससे दगा की तो मैं तेरा दुश्मन हो जाऊँगा और फिर जान लेकर ही छोड़ूँगा। अपना भला चाहती है तो अपने सत पर रहे। तूने उससे कपट किया, उसी दिन मैं तेरी सांसद कर डालूँगा। बस यह कहकर वह लाल लाल आँखों से मुझे तरेरते हुए चले गए। गिरधर ने एक क्षण तुलिया के चेहरे की तरफ देखा, जिस पर इस समय एक दैवी तेज विराज रहा था। एकाएक जैसे उसकी आँखों के सामने से पर्दा हट गया और सारी साजिश समझ में आ गई। उसने सच्ची श्रद्धा से तुलिया के चरणों को चूमा और बोला, समझ गया तुलिया, तू देवी है। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद की लिखी हुई कहानी देवी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने सुझाव मुझे comment box में साझा करें। धन्यवाद।